हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल job detector पे। दोस्तों, मैथ्स में हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का क्लास चल रहा था, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर टेन तक कर लिया था। ये हमारा आज का प्रॉफिट एंड लॉस का तीसरा वीडियो है। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा आज का पहला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, a trader sold an item at a loss of twenty percent. क्या बोल रहे हैं, एक ट्रेडर ने एक आइटम को कितने में बेचा, लॉस ऑफ ट्वेंटी परसेंट का, ठीक है। आप लोग मुझे ये बताइए, क्या आप लोगों को उस पर्टिकुलर आइटम का कॉस्ट प्राइस पता है? जो भी हमारा लॉस या प्रॉफिट होता है दोस्तों, जो भी हमारा लॉस या प्रॉफिट होगा वो हम अपने सीपी पे ही कैलकुलेट करते हैं, दैट इज़ कॉस्ट प्राइस पे ही कैलकुलेट करते हैं। तो कॉस्ट प्राइस हमें पता नहीं, अगर हमारा कॉस्ट प्राइस एक्स है, ठीक है, तो हम उसे ट्वेंटी परसेंट के लॉस में बेच रहे हैं, इसका मतलब हम लोग डायरेक्ट उसे एट्टी परसेंट में बेच रहे हैं। Eighty percent of the cost price जो होगा वो हमारा सेलिंग प्राइस निकल गया। Eighty percent of the cost price मतलब एक्स, वो हमारा क्या निकला, सेलिंग प्राइस निकला, ठीक है। अब क्या बोला, had it sold it for hundred more, ये जो सेलिंग प्राइस है इसमें से और अगर हम हंड्रेड ज़्यादा में इसको बेचते हैं तो हमें क्या होता, हमें फाइव परसेंट का प्रॉफिट होता, ठीक है। तो हमें फाइव परसेंट का प्रॉफिट होता, मतलब हम सीपी पे ही कैलकुलेट करेंगे, तो हम इसे कितने में बेचते, one hundred and five x by hundred. तो ये जो हमारा एसपी है ये इसके इक्वल है, ये जो हमारा एसपी होगा ये हमारे इस एसपी के इक्वल है कि नहीं दोस्तों, है ना, ठीक है। तो देखिए डायरेक्ट क्या करते हैं, ये एक्स वाले टर्मिनल को उधर भेज देते हैं, that means one hundred and five x by hundred minus eighty x by hundred should be equals to should be equals to hundred. यहाँ पे क्या हो गया हमारा, ये एटी है दोस्तों, यहाँ में हमारा क्या बचेगा, ट्वेंटी फाइव बचेगा, that means twenty five x by hundred should be equals to hundred. Direct काट दो, फोर एक्स हमारा क्या हो जाएगा, hundred into four that is four hundred. X हमारा क्या था दोस्तों, एक्स हमने एज्यूम किया था हमारे उस पर्टिकुलर आइटम का कॉस्ट प्राइस। देखिए फिर से बता रहे हैं, ये क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। A trader sold an item at a loss of twenty percent, twenty percent loss में बेचा, तो आपका कॉस्ट प्राइस क्या है, कॉस्ट प्राइस हमें नहीं पता है, कॉस्ट प्राइस है एक्स, तो ट्वेंटी परसेंट लॉस में बेचे, दैट मीन्स हम उसे एट्टी परसेंट में बेचे, एट्टी परसेंट ऑफ एक्स, ये हमारा सेलिंग प्राइस निकल गया। अब क्या बोल रहा है, had it sold for hundred more, अब उसमें और अगर हम हंड्रेड ज़्यादा में बेचते तो न्यू एस पी क्या आ जाएगा दोस्तों, न्यू एस पी आएगा eighty x by hundred plus hundred, eighty x by hundred plus hundred, उसको जितने भी बेचे थे और अगर हम उसे हंड्रेड और ज़्यादा में बेचते तो हमें फाइव परसेंट का प्रॉफिट होता। तो न्यू एस पी हमारा क्या हो जाएगा, eighty x by hundred plus hundred, तो हमें क्या होता है, फाइव परसेंट का प्रॉफिट होता है। तो प्रॉफिट तो हम अपने सीपी पे ही कैलकुलेट करेंगे, वन हंड्रेड फाइव एक्स। ये जो हमारा सेलिंग प्राइस है ये इसके इक्वल होता। डायरेक्ट एक्स वाले टर्मिनल को उधर भेज दिया और एक्स का वैल्यू निकाल दिया। एक्स हमने किससे एज्यूम किया था, हमारे कॉस्ट प्राइस को। कॉस्ट प्राइस क्या हो गया दोस्तों, रुपीज़ फोर हंड्रेड। किसी को भी इस क्वेश्चन में कन्फ्यूजन है? चलिए नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, after selling an item is rupees three fifty instead of four hundred, the percentage loss occurred by five percent. अगर आप किसी भी टेबल को थ्री फिफ्टी में बेचते हैं, ठीक है, इंस्टेड ऑफ फोर हंड्रेड, तो आपको फाइव परसेंट का लॉस होता है। अगर आप उसको इतना फिफ्टी लेस में नहीं बेचते तो आपको फाइव परसेंट का लॉस नहीं होता। तो किसी भी चीज़ का कॉस्ट प्राइस नहीं पता, एक्स का फाइव परसेंट हमारा फिफ्टी है, एस का, एस एक्स का हमारा फाइव परसेंट कितना है दोस्तों, फिफ्टी है। क्योंकि अगर हम उसको फिफ्टी कम में नहीं बेचते तो हमको पाँच परसेंट का लॉस नहीं होता। तो किसी भी चीज़ का फाइव परसेंट हमारा फिफ्टी होगा। किसी भी चीज़ हम एज्यूम कर लेते हैं हमारा एक्स, एक्स अगर हमारा कॉस्ट प्राइस है तो एक्स का five percent should be equals to fifty, twenty. X हमारा क्या हो जाएगा, one thousand, that is option number D. ठीक है, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या बोल रहा है दोस्तों, there is a loss of ten percent after selling an item for rupees seventy two. क्या बोल रहा है, there is a loss of ten percent after selling an item in seventy two. That means आपको कॉस्ट प्राइस तो नहीं पता है, कॉस्ट प्राइस हमारा हो गया एक्स, तो टेन परसेंट लॉस में बेच रहे हैं, दैट मीन्स आप नाइन्टी परसेंट में बेच रहे हैं। दैट मीन्स नाइन्टी परसेंट ऑफ हमारा एक्स जिसको कॉस्ट प्राइस हमने माना है वो कितना हमारा सेवेंटी टू। ठीक है, तो हमारा कॉस्ट प्राइस उस पर्टिकुलर आइटम का कितना निकला, एटी। कॉस्ट प्राइस कितना निकला दोस्तों, एटी। अब क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है इसी पर्टिकुलर चीज़ को, आइटम को अगर आपको फाइव परसेंट का प्रॉफिट कमाना है तो आप कितने में बेचेंगे। कॉस्ट प्राइस हमें पता चल गया है, डायरेक्ट इसका हम वन हंड्रेड एंड फाइव परसेंट निकाल लेते हैं दोस्तों। अगर प्रॉफिट एंड लॉस जो भी होता है हमारा कॉस्ट प्राइस पे ही कैलकुलेट होता है, बार बार बता रही हूँ। टू फाइव ज़ा फोर ज़ा ट्वेंटी वन, दैट मीन्स हमारा एटी फोर रुपीज़ में अगर हमें फाइव परसेंट का प्रॉफिट कमाना है तो हम इस पर्टिकुलर आइटम को रुपीज़ एटी फोर में सेल करेंगे। येस और नो दोस्तों, येस और नो? ठीक है, तीन क्वेश्चन अभी तक किए। अगर किसी भी क्वेश्चन में आप लोगों को कन्फ्यूजन होगा आप लोग comment बॉक्स में comment कर सकते हैं या आप डायरेक्ट हमें Telegram पे भी मैसेज कर सकते हैं। Telegram का जो हमारा ग्रुप है उसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वो अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से आप क्वेश्चन नंबर बता सकते हैं जो भी पर्टिकुलर क्वेश्चन में आपको डाउट होगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए देखिए तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है an item is sold at a loss of ten percent. An item is sold at a loss of ten percent. अगर टेन परसेंट पे बेच रहे हैं तो उस आइटम का प्राइस क्या है, कॉस्ट प्राइस नहीं पता, एक्स। उसे अगर हम टेन परसेंट में बेच रहे, के लॉस में बेच रहे हैं, दैट मीन्स हम नाइन्टी परसेंट में बेच रहे हैं ना, नाइन्टी एक्स बाई हंड्रेड, ये हमारा एस पी निकला, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, had it sold for nine more, अगर हम इसको और नौ रुपये ज़्यादा में बेचते हैं तो हमको कितना का प्रॉफिट होता, twelve one by two percent का, twelve one by two, that means one hundred and twelve half percent का हमको प्रॉफिट होता, होगा कि नहीं दोस्तों। तो direct two twenty five by two percent का प्रॉफिट होता एक्स का, टू ट्वेंटी फाइव बाई। तो दोस्तों यहाँ से फिर से एक बार देखिएगा क्वेश्चन क्या था हमारा। हमारा था कि एक पर्टिकुलर आइटम को आपने टेन परसेंट लॉस में बेचा, अगर टेन परसेंट लॉस में बेचा दैट मीन्स आपने नाइन्टी परसेंट में बेचा, ninety percent of the cost price, cost price हमारा क्या था एक्स, तो नाइन्टी परसेंट ऑफ एक्स ये हमारा क्या निकला, ये एस पी निकला। अब क्या बोल रहा है, had it sold for nine more, had it sold for nine more that means plus nine, ठीक है। There is a profit of twelve and half percent, twelve and half percent that means अब one hundred and twelve one by two percent of X. यही किए थे ना अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमारा यही था ना, इलेवन में, ठीक है। तो यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे हम, should be equals to two twenty five by two hundred of X, ठीक है। ये आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, एक्स का वैल्यू निकाल लीजिएगा, क्या आप लोग एक्स का वैल्यू डिटरमाइन कर लीजिएगा। चलिए इसको और थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं आप लोग, उसके बाद एक्स का वैल्यू डिटरमाइन करके हमें बताइएगा। ये ट्वेंटी फाइव से कटेगा, ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा ट्वेंटी फाइव एट ज़ा, दैट मीन्स हमारा क्या आया नाइन एक्स बाई, और ये जीरो जीरो भी कर दिया, nine x by eight minus nine x by ten should be equals to nine, ठीक है। अब एलसीएम लेके आप एक्स का वैल्यू डिटरमाइन कर सकते हैं फ्रेंड्स, और इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। ये एक बार फिर से क्वेश्चन देखिएगा, क्या बोल रहा है, किसी भी आइटम को अगर आप टेन परसेंट लॉस में बेच रहे हैं, टेन परसेंट लॉस में बेच रहे हैं, दैट मीन्स आप ninety percent of the cost price में बेच रहे हैं, ninety percent of the cost price, ये हमारा आ गया सेलिंग प्राइस। अब क्या बोल रहा है, had it sold for nine more, that means हमारा न्यू एस पी क्या आ गया, ninety x by hundred plus nine, ये हमारा न्यू एस पी आया।
इसमें अगर बेच रहे तो हमें कॉस्ट प्राइस का twelve and half percent profit हो रहा है। तो कॉस्ट प्राइस एक्स का उसका direct twelve and half percent हमारा प्रॉफिट हो रहा है। तो हमें क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस निकालना है। कॉस्ट प्राइस हमने किसको माना था, एक्स को माना था, तो जो एक्स का वैल्यू होगा वो हमारा कॉस्ट प्राइस होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 को आप सॉल्व करके इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट, ये हमारे आज के मैथ्स के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए क्या बोल रहा है, an item is sold for 178 at 11% loss. Item को अगर हम 178 में बेच रहे हैं, एसपी अगर हमारा 178 है तो हमें क्या हो रहा है, 11% का लॉस हो रहा है। तो सीपी हमें क्या है, सीपी हमें नहीं पता, सीपी एक्स 11% का लॉस हो रहा है, दैट मीन हम 89 एक्स बाई हंड्रेड में बेच रहे हैं। 11% डायरेक्ट हमने 11 माइनस कर लिया तो 89% ऑफ एक्स में बेच रहे हैं। यस और नो फ्रेंड्स, ये हमारा किसके इक्वल होना चाहिए, 178 के इक्वल होना चाहिए। एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो हमारा क्या आएगा, 178 by into hundred divided by 89 two. That means हमारा कॉस्ट प्राइस क्या निकला, कॉस्ट प्राइस हमारा निकला 200। कॉस्ट प्राइस हमारा क्या निकला दोस्तों, 200 निकला, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, इस पर्टिकुलर आइटम को अगर आपको प्रॉफिट में बेचना है 11% पे, तो अगर आपको इस पर्टिकुलर आइटम को आप बेचते हैं और अगर आपको प्रॉफिट चाहिए 11% का, तो आप कितने में बेचिएगा। तो कॉस्ट प्राइस हमारा हो गया 200, हमें क्या चाहिए, 11% का प्रॉफिट चाहिए, दैट मीन्स हमें 111 चाहिए। ये ज़ीरो ज़ीरो कट गया, ये हमारा कितना है, रुपीज़ 222। रुपीज़ 222 को अगर हम में किसी एक ऑब्जेक्ट को, किसी एक आइटम को बेचते हैं तो हमें 11% का प्रॉफिट होगा। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, हमारे सेशन को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो भी हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं बेल आइकन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.